नमस्कार दोस्तों, बजट 2024 अब आपके मेरे सामने है और मेरे हिसाब से अगर इस समय की सबसे बड़ी धमाकेदार खबर की बात करूँ तो वो यही है दोस्तों कि इस बजट में कैपिटल गेन की टैक्स रेट्स में काफ़ी परिवर्तन कर दिया गया है। ये कुछ फायदेमंद भी है, कुछ नुकसानमंद भी है। विशेष रूप से sharemarket ट्रांजैक्शन करने वाले करदाताओं के दिमाग में एक हलचल मची है कि अनूप जी ये टैक्स रेट्स में परिवर्तन क्या है। तो आइए दोस्तों, इस छोटे से वीडियो के थ्रू आपके समक्ष इन टैक्स रेट्स में आया बदलाव रखने की या प्रस्तावित बदलाव रखने की कोशिश करता हूं। दोस्तों, शुरुआत गुड न्यूज से करनी चाहिए कि ओके, भारत सरकार ने आपको क्या प्रस्तावित किया है कि ऐसा क्या अच्छा मिलने वाला है। तो गवर्नमेंट ये कह रही है कि long term capital gain tax rate on other than listed share equity oriented mutual fund is now reduced from 20% to 12.5% with effect from 23rd of July 2024। यानी आज दिनांक 23 जुलाई को जब बजट आया है उसी तिथि से भारत सरकार ने घोषणा कर दी कि ये प्रस्तावित कर दिया कि अगर आपकी कोई भी लॉन्ग टर्म कैपिटल एसेट है जो listed share, equity oriented mutual fund या बिजनेस ट्रस्ट की यूनिट्स के अलावा है, for an example real estate, कि आज 23 जुलाई को या ऑनवर्ड्स आप कोई मकान बेचते हैं, 2 साल प्लस होल्ड करके बेचते हैं, कोई फ्लैट बेचते हैं, कोई जमीन बेचते हैं और आपको लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन हो रहा है, तो आपके लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन पर अब 20% टैक्स लगने की जगह मात्र 12.5% टैक्स लगेगा। यानी सीधे सीधे 7.5% की टैक्स रेट में बचत है। न केवल ये 7.5% की रेट रहेगी दोस्तों, बल्कि इसके ऊपर आप फर्दर, अ, सरचार्ज की रेट में भी कुछ टैक्स बचत कर पाएंगे और H E C, health and education cess के रूप में भी बचत होगी। दूसरी बात जो इंपॉर्टेंट है, long term capital gain covered under section 112A would attract nil taxation for such gain up to 1.25 lakh. Hitherto this limit was rupees 1 lakh. Long term capital gain पर अब तक sharemarket से होने वाले ट्रांजैक्शंस में, लिस्टेड शेयर में, इक्विटी ओरिएंटेड म्यूचुअल फंड के केस में और बिजनेस ट्रस्ट यूनिट के केस में होने वाले लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन पर अब तक आपको 1 लाख रुपए तक के कैपिटल गेन पर दोस्तों टैक्सेशन नहीं होता था, निल टैक्स लगता था। उस लिमिट को 1 लाख से बढ़कर के अब 1.25 लाख कर दिया, यानी आपको ढाई हजार रुपए की बचत इस पर्टिकुलर गुड न्यूज के माध्यम से होगी। तीसरी बात, for all asset classes, this is very important, say for an example jewellery, art work, drawing, painting, sculptures etcetera, to be held long term for period of holding is reduced to 2 year as compared to existing 3 year plus. Actually क्या है दोस्तों, अब तक लिस्टेड शेयर्स के केस में, इक्विटी ओरिएंटेड म्यूचुअल फंड के केस में 1 साल प्लस पर लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन होता था, इस रूल में कोई बदलाव नहीं है। रियल एस्टेट में 2 साल प्लस पे लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन था, अनलिस्टेड शेयर में भी 2 साल प्लस पे लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन था, इसमें कोई बदलाव नहीं है। लेकिन जो अन्य संपत्तियां थी वो 3 साल प्लस की होल्डिंग पर लॉन्ग टर्म में जाती थी। अब वो संपत्तियां 2 साल प्लस के होल्डिंग पीरियड पर भी लॉन्ग टर्म कैटेगरी में आएंगी, तो इसका भी नेट नेट इफेक्ट करदाताओं को टैक्स बचत के रूप में, कैपिटल गेन टैक्स के बचत के रूप में मिलेगा।
तो दोस्तों बैड न्यूज़ जो शायद हम सुनना नहीं चाहते आप और मैं दोनों ही, लेकिन इसी बैड न्यूज़ का आ, किसी ने एक्सपेक्टेशन भी नहीं किया था, पर ये हमारे सामने है, रखता हूँ। Short term capital gain tax rate on listed share, equity oriented mutual fund units and business trust unit is increased with effect from 23rd of July to 20% from existing 15%. यानी आपके पास में अगर लिस्टेड शेयर हैं, बिजनेस ट्रस्ट की यूनिट है, इक्विटी ओरिएंटेड म्यूचुअल फंड की यूनिट्स हैं और वो आप short term within one year period of holding बेचते हैं तो आपको अब तक 15 परसेंट टैक्स रेट देना होता था, पर आपको 23 जुलाई ऑनवर्ड्स हुए ट्रांजैक्शंस पर 15 की जगह 20 परसेंट रेट से टैक्स देना होगा। इफेक्टिव टैक्स रेट दोस्तों 20 से भी ज्यादा होगी यदि सरचार्ज एप्लीकेबल होगा और एचईसी की रेट एप्लीकेबल होगी इस पर। तो दूसरी बात, tax on long term capital gain transactions from listed shares, equity oriented mutual fund units and business trust unit is also increased with effect from today to 12.5% from the existing 10%. तो अभी तक लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन पर 10% की टैक्स रेट लगती थी लिस्टेड शेयर्स के केस में, सीधे सीधे बात करूं, अब वो टैक्स रेट बढ़ करके साढ़े बारह परसेंट होगी। इफेक्टिव टैक्स रेट साढ़े बारह से भी ज्यादा हो जाएगी। क्यों? क्योंकि सरचार्ज अप्लाई हो सकता है और एचईसी तो निश्चित रूप से चार परसेंट अप्लाई होगा। तो ये जो दो चेंजेस आए हैं दोस्तों, यही मेरे हिसाब से sharemarket में आई आज की फॉल का भी एक कारण है। पर भारत सरकार ने एक और आपको रियल एस्टेट में, ज्वेलरी वगैरह में टैक्स रेट्स में कमी का भी तोहफा दिया, और दूसरी ओर यहाँ पर क्योंकि शायद ज़्यादा टैक्स मेरे हिसाब से कलेक्ट होता है शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन के रूप में, लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन के रूप में, तो वहां से टैक्स लेने की कवायद भी की है। तो ये दो फॉर्मेट्स गुड न्यूज़ और ओल्ड न्यूज़ के, बैड न्यूज़ के आपके समक्ष मैंने यहाँ पे रखे। इसी के साथ साथ दोस्तों कुछ चेंजेस जो आए हैं वो स्लैब रेट में चेंज संबंधी, स्टैंडर्ड डिडक्शन संबंधी पे हैं, जिस पर मैं जल्दी ही एक और सेपरेट वीडियो लेकर आपके समक्ष हाजिर होता हूं। अ, मेरे साथ जुड़े रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।